फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी langar wali dal. गुरुद्वारे में जाते हैं, लंगर खाया होगा आपने भी, बहुत टेस्टी लगती है ना। और साथ में बनाएंगे बिल्कुल बाजार जैसी नए स्टाइल से तंदूरी roti, जो कि इस दाल के संग बहुत टेस्टी लगेगी। फ्रेंड्स, ये प्रसाद होता है, प्रसाद बहुत सारा मिलके बनता है तो बहुत टेस्टी होता है, लेकिन हम एक कोशिश कर सकते हैं कि घर पे भी हम बहुत स्वादिष्ट तरीके से बना सके। तो इसके लिए आप आखिरी तक पूरी रेसिपी ज़रूर देखिएगा। Hello friends, welcome back, Meenus kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए फ्रेंड्स, बहुत झटपट से रेसिपी शुरू करते हैं। langar wali dal बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए काले साबुत उड़द। ये साबुत उड़द से बनती है, जो ब्लैक वाले काले उड़द होते हैं, इससे बनेगी ये दाल। और साथ में हमें चाहिएगी चने की दाल। तो देखिए पोर्शन कितना होगा, दो कप हमने लिए हैं काले उड़द और एक कप चने की दाल। पोर्शन हमें इतना ही रखना है, दो कप उड़द यानी उससे आधा पार्ट हमें चने की दाल मिलानी है। दोनों को मिक्स करेंगे अच्छे से और पानी डाल के इसको अच्छे से हमें वॉश करना है, क्योंकि जो दालें होती हैं ना, एक पॉलिश होती है या कोई गंदगी होती है, सब हमें अच्छे से रगड़ रगड़ के छुड़ाना ज़रूरी होता है। आप देख रहे हैं पाउडर कैसे निकल के आया एकदम सफ़ेद। तो इसको चार पाँच बार पानी में रगड़ रगड़ के अच्छे से वॉश कर लेंगे। देखिए सारा पानी निकाल दिया। अब इसे हमें पूरी रात के लिए भी भिगो सकते हैं या फिर आप चार से पाँच घंटे के लिए भी इसको भिगो सकते हैं। और बहुत झटपट जल्दी बनानी है तो आप इसको प्रेशर कुकर में एक सीटी दीजिए और आधे घंटे के रखने के बाद भी तुरंत भी बना सकते हैं। वो आपके ऊपर आपको कितना टाइम देना है। अगर बहुत ज़्यादा टाइम है तो अच्छे से भीगने दीजिए। पाँच से छः घंटे बाद दाल हमारी भीग के तैयार है। देखिए फूल के एकदम से डबल हो गई है। नेचुरल तरीका तो नेचुरली होता है और झटपट जल्दी बनाना है तो वो भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दाल बहुत बढ़िया से भीग चुकी है, दाने बहुत अच्छे से टूट रहे हैं। देखिए आपने सुना होगा ना, पंजाबी में बोलते हैं maa chole ki dal, ये वही दाल है। और इससे हम बनाएंगे langar wali dal, जो कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अब हम बनाएंगे प्रेशर कुकर में। लंगर वाली जो दाल होती है वहाँ पे बड़े बड़े कुकर होते हैं या फिर जो भी भगोने होते हैं उनमें पकाया जाता है, लेकिन हमें तो घर में बनानी है। तो हम देखिए नॉर्मल ग्लास से पानी डाल रहे हैं, दो गिलास पानी डाल चुके हैं, एक गिलास और डालेंगे और आधा गिलास और डालेंगे, यानी साढ़े तीन गिलास पानी। अगर ग्रामों में नापें तो 200 ग्राम काले उड़द है और 100 ग्राम चने की दाल है। अब हमें इसमें क्या करना है, दो तीन तेज पत्ते डालेंगे। अगर आपको कुछ एक दो खड़े मसाले डालने हैं तो वो भी डाल सकते हैं। अब पाँच छः लहसुन की कलियों को हाथ से क्रश करेंगे और इसको रफली चॉप कर लेंगे। इस तरीके से इसमें लहसुन डाला जाता है। सारी लहसुन की कलियों को हम डालेंगे। लहसुन आपके ऊपर, आप कम ज़्यादा कितना खाते हैं। अगर आपको लहसुन प्याज पसंद नहीं है तो उसके बगैर भी आप इसका स्वाद ले सकते हैं, ना डालें उसको। लेकिन लंगर में इनको ज़रूर डाला जाता है। लहसुन, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक सब चीज़ें डाली जाती हैं। उबलते टाइम हम सिर्फ लहसुन का यूज़ करेंगे पहले, और छोटी चम्मच के हिसाब से दो चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे।
और इसमें हम डालेंगे चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और डाल देते हैं आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर हमारी दाल बनेगी। अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हमें क्या करना है, प्रेशर कुकर का लगाएंगे ढक्कन और हाई फ्लेम पे चार से पाँच सीटी हम लेंगे, क्योंकि इस दाल में चने की दाल को बिल्कुल मैश होना बहुत ज़रूरी है, तभी इसमें एक रिचनेस आती है। चने की दाल जो है इसको एक बाइंडिंग देती है और जो इसकी साबुत काले उड़द है वो इसकी रिचनेस होती है, यानी बहुत टेस्टी जो दाल बनती है वो साबुत काली उड़द से बनती है। गैस की फ्लेम को कर दिया स्लो, सिर्फ दस मिनट के लिए स्लो गैस पे इसको पकाएंगे क्योंकि उसका घुटना बहुत ज़रूरी है। अब गैस को ऑफ कर देंगे, अपने ही प्रेशर में इसको ठंडा होने देंगे। चलिए इतनी और तैयारी करते हैं। तीन प्याज लिए हैं, पाँच छः टमाटर लिए हैं, हरा धनिया भी बहुत अच्छे से डालेंगे इसमें, लहसुन की कलियां देखिए अदरक अच्छे से लिया है, हरी मिर्च लिए हैं और पंद्रह बीस लहसुन की कलियां लिए हैं। अब हमें क्या करना है, क्योंकि वहाँ पे एकदम से चॉपिंग नहीं होती, आपने देखा होगा ना गुरुद्वारे में रफली कट किया और डाला भैया बनाया और वही इसमें स्वाद आता है। प्रेशर कुकर ठंडा हो चुका है, पहले एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए पानी जितना डाला था पूरा दाल ने अब्जॉर्ब कर लिया है और चने की दाल का तो नामो निशान ही नहीं है, यानी वो घुट चुकी है। यही हमें चाहिए था, लेकिन हमें थोड़ा सा इस काली दाल को भी घुटाना है। अब देखिए क्या करना है, फिर से हमने गैस ऑन की। अब एक मैशर लेंगे या कलछी से ही आप इसको इस तरीके से दबाते जाइए। अब हमें क्या करना है, इस दाल को घोटना है और इसको पकाना है। अभी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है ना, थोड़ा सा पानी हम इसमें और डालेंगे और ये बाद में भी देखेंगे आप गाढ़ी हो जाएगी। इतना पानी एब्जॉर्ब कर लेती है। ढाई सौ ग्राम दाल है। और फ्रेंड्स मैं बता दूँ सात से आठ लोगों के हिसाब से है। अगर आप गुरुद्वारे का प्रसाद बना रहे हैं तो एक दो जनों को आप अगर देना चाहें तो दे भी सकते हैं, कम बनाइए ज़्यादा बनाइए वो आपके ऊपर है। लेकिन ये पूरी एग्जैक्टली ढाई सौ ग्राम दाल से बन रही है, तीन लीटर का कुकर है और आप देख सकते हैं पूरा कुकर भर के ये दाल बन के रेडी हो जाएगी। तो देखिए मैंने इसमें करीबन एक गिलास पानी और डाल दिया है और अब हम इसको पकाते जाएंगे, साथ में चलाते जाइएगा, इसको देखते रहिए। गैस का फ्लेम स्लो कर दिया। अब एक कूटनी में अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को हमें कूटना है। इस तरीके से डालेंगे ना तो बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। हम कह रहे हैं ना सब कुछ रफली हमें करना है। अगर आप चाहें तो मिक्सी में भी इसको हल्का सा दरदरा कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है, लेकिन प्रॉपर उसी स्टाइल में बनाते हैं ना। तो दो चम्मच ऑयल डाल दिया और फिर हम तो पूरे शुद्ध देसी घी में बनाएंगे, तो दो तीन चम्मच घी डाल लीजिए खुल के। अब आप क्या करें, दाल को हम चलाते जा रहे, दाल को भूल जाओगे तो दाल नीचे से लग जाएगी, ये ध्यान रखिएगा। तो साथ में उसको चलाते जाइए और दूसरा काम भी करते जाइए। एक चम्मच जीरा डाल दिया और इसमें जाएगा लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, जो कि दाल की जान है। अब अच्छे से इसको भुनेंगे, इसका फ्लेवर निकलने देते हैं। कम से कम एक मिनट के लिए। प्याज को भी हमें क्या कर लेना है, फटाफट कोई चॉपिंग करने की ज़रूरत नहीं है, रफली रफली इसको चॉप कर लेते हैं, लंबा लंबा कट कर लेते हैं। जब प्याज के छिल्ले मुँह में आएंगे ना, बहुत टेस्टी लगेंगे इस दाल में। लहसुन देख रहे हैं कैसे ब्राउन कर लिया था, उसकी खुशबू बहुत बढ़िया आएगी। अब प्याज को डाल लिया, तीन प्याज, चार प्याज, ज़्यादा से ज़्यादा प्याज डाल सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, और नहीं खाते तो अवॉइड भी कर सकते हैं। तो मैंने तीन बड़े प्याज लिए, रफली चॉप किया। अब प्याज को भी अच्छे से भुनेंगे और देख रहे हैं ना, मैं बीच बीच में दाल ज़रूर चला रही हूँ, वरना दाल जल जाएगी। अब ले लेते हैं टमाटर। टमाटर को भी कट कर लेंगे, इस तरीके से कट करके टेस्ट अलग ही आएगा। बहुत ही बढ़िया हमारी दाल बन के तैयार हो रही है। अब देखिए मेरे पे हैंड का चॉपर है, इसमें मैं कर लेती हूँ, हाथ से भी कर सकते हैं आप, आपकी मर्जी है, घिस भी सकते हैं या फिर मिक्सी में दरदरा कर सकते हैं। मैंने इसको हैंड के चॉपर से कट कर लिया। मैं आपको हर वीडियो में दिखाती हूँ ना, कोई इतना कोई चॉपर, जिससे कि आपका काम रसोई का इजी हो जाए। तो प्याज के छल्ले हमारे भुन चुके हैं, जो हमने लंबे लंबे कट किए थे। मसाला देख रहे हैं कितना बढ़िया भुन रहा है, लहसुन दिख रहा है ब्राउन ब्राउन। अब बीच में ऑयल हमने जगह बना ली, इसमें हम मसाले डाल लेते हैं। दो चम्मच धनिया, आधी चम्मच मिर्च, मिर्च हमने पहले भी डाली थी, हरी मिर्च भी डाली है तो अपने हिसाब से देख लीजिएगा। और बढ़िया कलर के लिए थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च भी डाल लेते हैं, देगी मिर्च एक चम्मच, जो कि बढ़िया कलर आ जाएगा। और हल्दी पहले भी डाली थी चौथाई चम्मच, चौथाई चम्मच ही छोटी अब डाल ली। और आधी चम्मच गरम मसाला। सब मसाले घी में मक्खन में देख रहे हैं ना भुन, घी में आप मक्खन भी डाल सकते हैं इसमें। और मसालों के ऊपर थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया, एकदम ताज़ा मसालों के बगैर खुशबू जाती है। मसालों को हल्का सा भुना, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। प्याज सब कुछ कितना बढ़िया से भुन रहा है। अच्छे से कुछ सेकंड्स के लिए भुनेंगे। और दाल तो बीच में चलानी है क्योंकि लग जाएगी। अब मसाला भुन गया, हमने टमाटर भी इसमें डाल दिए। और टमाटर के साथ सब मसाले, प्याज सब कुछ अच्छे से कम से कम दस मिनट तक भूनेंगे। दाल भी हमारे साथ में पकती जा रही है, इस मसाले को भी हम रेडी कर रहे हैं। फिर बाद में दोनों को मिलाने के बाद भी हमें दाल को चलाएंगे। अब मसाला हमारा बढ़िया से भुन रहा है, देखिए। अब हम क्या करते हैं, इसको ढक के तरी निकलने तक पकने देते हैं। तरी बढ़िया से आ गई है, इसको मिक्स करेंगे, चलाएंगे।
अब हम इसमें ही बीच में धनिया भी डाल लेते हैं। धनिए से इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। आप चाहें तो थोड़ा सा धनिया ऊपर से भी डाल सकते हैं। दाल बहुत बढ़िया से घुट गई है। आपने देखा होगा दस मिनट मसाला पका तो दस मिनट ही हमारी दाल भी घुटी है अंदर से। और एकदम से बढ़िया कितने पानी एब्जॉर्ब कर लिया और अभी देखेंगे ठंडा होने के बाद भी कितना पानी यानी गाढ़ी हो जाएगी। मोटी दाल भी बोलते हैं ना इसको, maa chole ki dal भी बोलते हैं, वही दाल है। बस थोड़ा सा बनाने का तरीका अलग होता है, सबका अपना अपना तरीका होता है, लेकिन आज मेरी कोशिश है कि मैं बिल्कुल langar wali dal का जो फ्लेवर हमने जो लंगर खाया है उसकी कोशिश करें कि कैसे बन सकती है वो दाल। और सच में फ्रेंड्स, थोड़ा सा पानी मैंने और डाल दिया और बहुत ही टेस्टी लगती है। अब इस दाल को बस चलाते जाइए, कम से कम पाँच छः मिनट इसको और पकाइए। जितना इसको घुटा के पकाते हैं ना, उतना ही फ्लेवर बढ़ता जाता है। बस इसको चलाते जाएंगे, इस तरीके से घोटते जाएंगे और बहुत बढ़िया दाल दाल तैयार हो जाएगी। नमक चखा थोड़ा सा कम था तो एक चम्मच और डाल दिया। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट langar wali dal बनके तैयार है। दस मिनट हमने इसको घुटा लिया और अब रखते हैं कढ़ाई और बनाते हैं बढ़िया सी रोटी। सिंपल हमने गेहूं का आटा लगाया, थोड़ा सा नमक डाला, सिंपल पानी से नॉर्मल आटा गूँथ लिया और थोड़ी सी सिंपल रोटी से लोई मोटी ली जिससे कि तंदूरी वाला फ्लेवर आए। बिना तंदूर के हम तंदूरी रोटी बनाएंगे इस दाल के संग, बहुत टेस्टी लगती है। इसको हम बनाएंगे कढ़ाई में, कढ़ाई गरम की और इसमें हमने रोटी डाल दी। थोड़ी बड़ी कढ़ाई भी ले सकते हैं, एक साथ तीन चार रोटियां भी बन सकती हैं। अब गैस के फ्लेम को हल्का सा हम मीडियम कर देंगे और उसको पकने देते हैं। चाहे ऊपर से कवर भी कर सकते हैं या बिना कवर करे भी पका सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। लेकिन थोड़ा सा उघाड़ा रखेंगे जिससे कि पूरा ढका ना जाए, रोटी की भाप जो है उसमें पक जाए। तंदूर वाले भी तंदूर को ढक देते ना, हीट उसमें बनी रहे इस तरीके से। अब दूसरी रोटी को भी इसमें डाल देंगे, वो पक चुकी है। और इस पर हम गैस पे एक साइड से सेक लेंगे। एक साइड से हमने उस पर पकने दिया, दूसरी साइड से इस पर सेक लेंगे और बहुत बढ़िया से हमारी रोटी भी तंदूरी तैयार है। अब आपको बाहर से रोटी मंगवाने की भी ज़रूरत नहीं है, घर पे सिंपल कढ़ाई में रोटी बना सकते हैं। बस रोटी को एक साइड से कढ़ाई में सेक लिया, दूसरी साइड से गैस पे सेक लिया और बढ़िया सी रोटी तैयार। और देखिए थोड़ा सा हमने उसको ढक दिया, हल्की हल्की गैस बाहर निकल रही है और बहुत बढ़िया रोटी बनके तैयार हो रही है, है ना एकदम तंदूरी जैसी। अब इस दाल को खाने का मज़ा डबल हो जाएगा। रोटी फूल गई है, ये मैंने बिना ढके पकाई है। और देखिए इसको एक साइड से पीछे से पका लिया, दूसरी साइड से गैस पे घुमाते घुमाते थोड़ा गैस का फ्लेम मीडियम करके इसको पका लेंगे। अगर आपके पास पापड़ वाली जाली है उस पर रख के भी इसको सेक सकते हैं। ऊपर से लगाया घी या बटर आप सेक लीजिए जैसा पसंद हो। और एकदम से बढ़िया हमारी रोटी तैयार है। अब सर्व करते देखिए दाल देख रहे हैं गाढ़ी हो गई ना, कितनी रिच दाल लग रही है। तो सच में फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया बनती है। और इसको सैलेड के संग सर्व करेंगे जो आपको पसंद हो, प्याज, हरी मिर्च। और बहुत बढ़िया हमारी langar wali dal तैयार है। और सच में आपको टेस्ट बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, एक बार बनाइएगा। और मेरी वीडियो पसंद आती है तो आगे से आगे शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के संग। Thank you.